मंडियों में कपास की नई आवक शुरू होते ही किसानों के पास अच्छी खबर आई है। बाजार नियामक सेबी ने कपास वायदा कारोबार पर रोक लगा दी है। सेबी ने मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज यानी एमसीएक्स पर कपास वायदा कारोबार फिलहाल एक महीने के लिए स्थगित कर दिया है। कपास वायदा कारोबार को लेकर एमसीएक्स ने सर्कुलर जारी किया है। देश के सबसे बड़े कमोडिटी एक्सचेंज और कपड़ा मंत्रालय कॉटन कॉरपोरेट ऑफ इंडिया और विभिन्न उद्योग निकायों के अधिकारियों सहित विभिन्न हितधारकों के साथ बाजार निदेशक द्वारा 26 अगस्त को मुंबई में आयोजित एक बैठक के दौरान ये निर्णय लिया गया। फिलहाल एमसीएक्स ने एक सर्कुलर जारी कर कहा है कि एक्सचेंज ने कॉटन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स के नियमों में संशोधन किया है। तदनुसार 29 अगस्त 2020 से जनवरी 2023 में समाप्त होने वाले कपास अनुबंध में किसी भी नई स्थिति की अनुमति नहीं दी जाएगी, जिसके वर्तमान में कोई खुला हित नहीं है। फरवरी 2023 और इसके बाद समाप्त होने वाले कपास अनुबंधों को अस्थायी रूप से व्यापार के लिए तब तक लॉन्च नहीं किया जाएगा जब तक कि आगे की मंजूरी या स्पष्टीकरण प्राप्त नहीं हो जाता। अंत में ये भी कहा गया है कि खुले हित के साथ चल रहे अन्य कपास अनुबंधों के लिए कोई बदलाव नहीं किया गया है, जिसे सदस्य और व्यापारी नोट कर सकते हैं। महाराष्ट्र और कर्नाटक जैसे राज्यों में भारी बारिश के कारण कीटों के प्रकोप और फसल के नुकसान के कारण वित्तीय वर्ष 2023 के लिए भारत के कपास उत्पादन का अनुमान 315 लाख गांठ तक घटा दिया गया है। वैश्विक बाजारों में भी कपास की कीमतें सबसे बड़े कपास उत्पादक देशों में से एक के बाद एक बढ़ी हैं। अमेरिका ने भी वित्तीय वर्ष 2023 के लिए अपने उत्पादन अनुमान को 30 लाख गांठ से घटाकर 126 लाख गांठ कर दिया है। Bureau report, market times TV.